हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SSC MTS exam से प्रीवियस ईयर सेट पेपर को। आज हम बात करेंगे सेट नंबर थर्ड की, जो कि 5 अक्टूबर 2021 की इवनिंग शिफ्ट का सेट पेपर है। दोस्तों इस वीडियो में हम टॉप 25 वन लाइनर क्वेश्चन को सुपर फास्ट रिवीजन के जरिए यहाँ पर कवर करेंगे। ये वीडियो आपके लिए आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, खासतौर से SSC के एग्जाम के लिए। वीडियो यदि आपको ये अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेट नंबर थ्री, पाँच अक्टूबर 2021 इवनिंग शिफ्ट। विकल्पों में वर्णित इकाई में से अन्य की तुलना में कौन सी इकाई सबसे बड़ी है? तो देखिए इसको आप वन लाइन फॉर्मेट में याद करेंगे तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर नहीं है, लेकिन आपको याद रखना है टेरा है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में बन्नी नस्ल की भैंस मुख्य रूप से पाली जाती है? तो बन्नी नस्ल की भैंस ये मुख्य रूप से पाली जाती है गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में। कौन सा राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश पारंपरिक रूप से एक दही आधारित तरीदार व्यंजन से संबंध रखता है जिसे यखनी के नाम से जाना जाता है? तो देखिए यखनी ये है आपका जम्मू कश्मीर से संबंधित भोजन, ठीक है, भोजन कह सकते हैं आप, दही आधारित तरीदार व्यंजन है ये। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि संसद के पास संघ सूची में शामिल किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने की विशेष शक्तियां हैं? तो यह है आपका अनुच्छेद 246 में वर्णित। 31 जुलाई 2020 तक की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानसभा में एक उच्च सदन था? उच्च सदन था। ऑप्शन है कर्नाटक, पंजाब, असम, केरल। तो सही आंसर होगा कर्नाटक। हर पाँच साल में की जाने वाली शेरों की जनगणना के अनुसार जून 2020 में गुजरात के गिर वन क्षेत्र में एशियाई शेरों की संख्या बढ़कर हो गई, तो ये हुई 674, ठीक है। 2020 का जून तक का डाटा है ये 674। 2012 के लंदन ओलंपिक खेल में किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता था? तो देखिए 2012 के लंदन, लंदन ओलंपिक खेलों में रजत पदक जीतने वाले थे सुशील कुमार। कौन थे? सुशील कुमार। अक्षांश का कौन सा समांतर समानांतर मकर रेखा को निरूपित करता है? सही आंसर है दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस, साढ़े तेईस डिग्री। किस खगोलीय पिंड का सेरन नामक एक प्राकृतिक उपग्रह है? तो सेरन ये प्लूटो का प्राकृतिक उपग्रह है।
अमेरिकी ऐतिहासिक संघ द्वारा मानद विदेशी सदस्य पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया था? सही आंसर है रामचंद्र गुहा को। वर्ष 2016 में साक्षी मलिक ने किस भार भार वर्ग में एक ओलंपिक पदक जीता था? तो देखिए, साक्षी मलिक ने ओलंपिक पदक जीता था 58 केजी में। कौन सी नदी कर्नाटक में कुंचीकल जलप्रपात जलप्रपात बनाती है? तो देखिए, कर्नाटक में कुंचीकल जलप्रपात बनाती है बाराही नदी। कौन सी? बाराही। 31 जुलाई 2020 की स्थिति के अनुसार भारत के कॉरपोरेट मामलों के कैबिनेट मंत्री कौन थे? तो इनका नाम था निर्मला सीतारमण। गुप्त प्रशासन के संदर्भ में विधि विधि शब्द किसको संदर्भित करता है? तो देखिए, प्रशासनिक इकाई को संदर्भित करता है ये शब्द, ठीक है, विधि। भारत के किस क्षेत्र में सफेद बेलदार बगुले के प्राकृतिक निवास स्थान का व्यापक वितरण है? आंसर होगा इसका उत्तर पूर्व में। सूफी परंपराओं के संदर्भ में समा शब्द का क्या अर्थ है? तो देखिए, समा का अर्थ होता है पवित्र गीतों का पाठ, ठीक है, पवित्र गीतों का पाठ। मानविकी के लिए 2019 का इन्फोसिस पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? तो मानविकी के लिए 2019 का इन्फोसिस पुरस्कार प्राप्त हुआ मनु बी देव देव देवन को। My journey transforming dreams into action नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो ये आत्मकथा है ए पी जे अब्दुल कलाम की। इंपॉर्टेंट है, रिपीट होता हो सकता है क्वेश्चन, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। My journey transforming dreams into action. Rickets नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा हड्डियां, ठीक है, हड्डियां प्रभावित होती हैं रिकेट्स नामक रोग में। उत्तराखंड की संस्कृति के संदर्भ में काफुली किसका नाम है? तो काफुली ये एक भोजन का नाम है। क्रांतिकारियों में से किसे मास्टर दा के नाम से जाना जाता था? तो देखिए, मास्टर दा के नाम से जाने जाते थे सूर्य सेन। कौन जाने जाते थे? सूर्य सेन। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में किसका राष्ट्रीयकरण किया गया? तो देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट भी होता है, ठीक है। तेरह थाली सॉरी तेरह ताल, ताली नाम का लोक नृत्य लोक नृत्य किस राज्य के साथ पारंपरिक रूप से संबंधित है? तेरह ताली इंपॉर्टेंट है ये लोक नृत्य और ये संबंध रखता है राजस्थान से। किससे? राजस्थान राज्य से।
भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र 2019-20 के दौरान भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का दूसरा सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था? राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। ठीक है, क्वेश्चन क्या था? भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र 2019-20 के दौरान भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का दूसरा सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था? तो ये था कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। कौन सा कारक मैड हैटर रोग नामक रोग के लिए जिम्मेदार होता है? तो यह है पारा विषाक्तता। ठीक है, फिर से देखिए क्वेश्चन क्या है, कौन सा कारक मैड हैटर रोग नामक रोग के लिए जिम्मेदार है? तो यह है पारा विषाक्तता। आज का सेट यही एंड होता है, जल्द मिलते हैं नए सेट के साथ।